इंजीनियर को millau viaduct की तामीर के दौरान फ्रांस में दुनिया के बुलंद तरीन पुल के सुतून को जोड़ने में चैलेंजों का सामना करना पड़ा। viaduct एफिल टावर को पीछे छोड़ते हुए 1125 फुट की बुलंदी पर खड़ा है। Welcome to Inzi TV videos. पेचीदा खतों और एक नदी को नज़रअंदाज करना ज़रूरी था। इस मंसूबे में सबसे ऊंचे पुल के सुतूनों को खड़ा करना, पहाड़ी ढलवान पर छत्तीस हज़ार टन और चार लाइन वाली शाहराह लगाना और एयरबस ए थ्री हंड्रेड एटी से भारी स्टील के पायलन नस्ब करना शामिल था। millau viaduct की तामीर के दौरान इंजीनियर्स को दुनिया के बुलंद तरीन पुल के सुतूनों को जोड़ने में चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। आप लोगों के लिए ये जानना ज़रूरी है कि millau viaduct पुल की अहमियत क्या है। millau viaduct पुल को दुनिया के सबसे ऊंचे पुल के तौर पर नुमायां किया जाता है, जिसे फ्रांस में 2004 में तीन सौ चौरानवे मिलियन यूरो की लागत से तमीर किया गया था। इसकी तमीर में इंजीनियरिंग के बेपनाह चैलेंजेस और जदीद हल की ज़रूरत थी। millau viaduct पुल की तमीर के दौरान इंजीनियरिंग की चंद बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि पहाड़ी ढलवानों पर दुनिया के बुलंद तरीन पुल के सुतूनों को खड़ा करना है। दूसरा, उन सुतूनों के ऊपर छत्तीस हजार टन चार लाइन वाली हाईवे को सपोर्ट करना। तीसरा, पुल पर स्टील के पायलन की पोजीशनिंग करना। माहिरीन ने इब्तिदाई तौर पर millau viaduct पुल की गैर मामूली और ऊंचाई पेचीदा हालात की वजह से इसकी फिजिबिलिटी पर शक किया। कैलिफोर्निया के गोल्डन गेट bridge के साथ मुवाज़ना हिफाजत और अमनियत पर तशवीश के साथ किया गया। टाइम जैसे जैसे ट्रैफिक का हुजूम बढ़ता गया, फ्रांसीसी हुकूमत ने पुल की तामीर को वाहिद काबिल हल समझा।